नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल AV Electronics में। दोस्तों आज जो है जो फोल्डिंग रिचार्जेबल लाइट है, जो कि टेबल लैंप जो जिसे बोलते हैं, ठीक है, तो उसके सर्किट के बारे में हम जानेंगे। फुल डिटेल्स जो है इसके बारे में मैं आपको आज जानकारी दूंगा। बहुत कमेंट आया था इसके बारे में कि आप बताइए कि कितने वैल्यू का रेजिस्टेंस लगता है और लिथियम बैटरी इसके साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो सारा चीज़ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप चैनल में नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को ऑल पे सेट करें ताकि आने वाले वीडियोस भी आपको सबसे पहले मिले। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये आप देख सकते हैं, अगर आपने काम किया होगा या फिर आपने जो फोल्डिंग लाइट है, टेबल लैंप है रिचार्जेबल वाला, ठीक है, अगर आपने काम किया होगा, आपके पास होगा, तो आपको ये देखकर ही पता चल रहा होगा कि ये उसी का सर्किट है। ठीक है, पी सी बी है, चार्जिंग सर्किट है। तो यहाँ पर जो है मैं आपको इसका फुल डिटेल्स देने वाला हूँ कि क्या क्या प्रॉब्लम इसका है आता है। ठीक है, सारा कुछ डिटेल्स इसमें मैं देने वाला हूँ। तो दोस्तों जो ज़्यादातर प्रॉब्लम होता है, नाइन्टी परसेंट प्रॉब्लम, ठीक है, वो ये रेजिस्टेंस जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है सर्किट में काला पड़ गया है। ठीक है, इस जगह एक रेजिस्टेंस लगता है वो ख़राब होता है और ये कैपेसिटर जो है फूल जाता है। ठीक है, इसको तो मैंने रिपेयर कर लिया है, लेकिन इसका सारा जानकारी मैं आपको अभी देने वाला हूँ। दोस्तों ये जो रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये आपके इस इंडिकेटर जो है एल ई डी इंडिकेटर जो लगता है यहाँ पे, ठीक है, जब आप चार्जिंग पे लगाते हैं ये एल ई डी ग्लो होता है, तो इसके लिए ये लगता है ये रेजिस्टेंस। इसकी वैल्यू है वन के, ठीक है, वन के की रेजिस्टेंस है, वन किलो ओम की रेजिस्टेंस क्वार्टर वाट में है। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर लगा लिया है इसको। ठीक है, तो ये क्यों ख़राब होता है, ये क्यों जल जाता है, ठीक है, और ये कैपेसिटर क्यों फट जाता है, तो इसका रीज़न मैंने अपने वीडियो में बता दिया है। पहले जो मैंने लाइट रिपेयर किया था उसके वीडियो में मैंने बता दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप जाके देख सकते हैं, या फिर मैं दोबारा इसके बारे में बता देता हूँ सिंपली। ठीक है, उस वीडियो में मैंने प्रैक्टिकली आपको बताया है, इस वीडियो में आपको ऐसे ही मैं बता देता हूँ। ठीक है दोस्तों, होता यह है कि हमारा जो बैटरी है, जब बैटरी हमारा ख़राब हो जाता है, चार्ज नहीं लेता है, तब क्या होता है, जो कैपेसिटर में हमारा चार्ज जो है स्टोर होते जाता है। ठीक है, तो कैपेसिटर में ओवर चार्ज जो है स्टोर होने के कारण ये कैपेसिटर जो है फूल जाता है और लीक हो जाता है, फट जाता है, ब्रस्ट हो जाता है। ठीक है, उसके बाद हमारे एल ई डी पर सारा लोड आ जाता है, ये जो इंडिकेटर है इस पे सारा लोड आ जाता है, जिसके कारण हमारा ये वन के का रेजिस्टेंस जल जाता है। ठीक है दोस्तों, अगर ज़्यादातर निन्यानवे परसेंट प्रॉब्लम दोस्तों इसी वजह से आता है। ठीक है, तो इस कंडीशन में आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको बैटरी चेंज करना है। ठीक है, जो बैटरी है आपको रिप्लेस करना है, उसके बाद इन दोनों को आपको रिप्लेस करना है, ये रेजिस्टेंस और ये कैपेसिटर, तभी जाके आपका सर्किट ओके होगा। अगर आप सिर्फ इन दोनों को रिप्लेस कर देंगे और वो पुराना बैटरी लगा लेंगे तो आपका फिर से विद इन टू मिनट्स सिर्फ दो ही मिनट में आपका ये फिर से जल जाएगा और ये फूट जाएगा, ठीक है, कैपेसिटर फूट जाएगा। तो बैटरी कितने का लगता है, ये तो मैंने सैंपल के लिए रखा हुआ है, ये फोर वोल्ट वन एम्पेयर का है, आप देख सकते हैं। लेकिन इसमें जो बैटरी लगता है ये four volt one point five ampere का होता है, जो कि इससे थोड़ा लंबा होता है इस तरीके का, ठीक है, वन पॉइंट फाइव एम्पेयर है, देख सकते हैं ये बैटरी इसमें यूज़ होता है। तो आपको ईजिली जो है इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे ये बैटरी मिल जाएगा वन पॉइंट फाइव एम्पेयर का, फोर वोल्ट, ये वन एम्पेयर है, वो वन पॉइंट फाइव एम्पेयर है, वन पॉइंट फाइव एम्पेयर का बैटरी इसमें लगता है, ठीक है। तो रेजिस्टेंस की बात करें वैल्यू की, तो यहाँ पर ये रेजिस्टेंस आपको मैंने बता दिया है कि वन के वन के की रेजिस्टेंस है, one kilo ohm quarter watt में है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और ये जो कैपेसिटर है hundred U F fifty volt का होता है, मैंने यहाँ पर सिक्सटी थ्री वोल्ट का लगाया हुआ है। आप फिफ्टी वोल्ट से ज़्यादा लगा सकते हैं, लेकिन फिफ्टी वोल्ट से आपको कम लगाना नहीं है, ठीक है। और ये कैप्स ये जो पी एफ कैपेसिटर है आप देख सकते हैं, ये one fifty five J four hundred volt का है। आप चाहे तो one zero five J four hundred volt का लगा सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर ये इंडिकेटर एल ई डी भी ख़राब नहीं होता, ज़्यादातर ये रेजिस्टेंस ही ख़राब होता है। और यहाँ पे चार डायोड होते हैं, अगर आपका शॉर्ट हो जाता है, ठीक है, अगर आपका आप सीरीज़ में टेस्ट करेंगे, अगर आपका ये सीरीज़ लैम्प ग्लो करता है तो आप इसको रिप्लेस कर देंगे, आपका ठीक हो जाएगा। तो अगर आपका सीरीज़ लैम्प ग्लो करता है तो आप इन रेजिस्ट जो है ये डायोड है, आप देख रहे हैं चार चार हज़ार सात का डायोड लगा हुआ है, अब इसको चेक कर सकते हैं, ये शॉर्ट हो गया तो ये ज़्यादातर ख़राब नहीं होता दोस्तों, ठीक है। अगर ख़राब होता है तो आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं। तो रेजिस्टेंस का वैल्यू मैं बता देता हूँ। उसके पहले ये जो सॉकेट आप देख रहे हैं, जो हमारा ए सी सॉकेट है, ठीक है, ये भी आपको मार्केट में मिल जाएगा पाँच रुपये में, ठीक है। इसको भी आप रिप्लेस कर सकते हैं और ये पी एफ भी आप रिप्लेस कर सकते हैं, सारा कुछ आपको मिल जाएगा। इसका वैल्यू मैं आपको बता देता हूँ। ये रेजिस्टेंस का जो वैल्यू है ये वन वाट का है, लेकिन इसका वैल्यू जो है मैं आपको बता देता हूँ, ये zero point three nine ohms का है, ठीक है, zero point three nine ohms का ये रेजिस्टेंस है। आप चाहे तो इसे चेक कर सकते हैं इसका कलर कोड के अनुसार, ठीक है, zero point three nine ohm का ये रेजिस्टेंस है, वन वाट में है, ठीक है। और ये जो रेजिस्टेंस है ये आपका one point two five ohms का है, ठीक है, one point two five one point two five ohms ये वन वाट में है, एंड हाँ वन वाट में है, सॉरी ये वो आपका हाफ वाट में है और ये आपका वन वाट में है, ठीक है। ये क्यों यूज़ होता है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। ये जो आपको आपको दिख रहा है यहाँ पर, यहाँ पे लिखा हुआ है एल वन प्लस, ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एल वन प्लस और एल टू प्लस यहाँ पे लिखा हुआ है। इसका मतलब जो है ये दोनों रेजिस्टेंस जो है सीरीज़ में है आपस में, देख सकते हैं यहाँ पे ये दोनों रेजिस्टेंस जो है आपस में सीरीज़ में है, यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ, ये सीरीज़ में है, ठीक है। तो आपका आप देख सकते हैं लाइट में आपका होगा कि एक हाई में जलता है, एक लो में जलता है। तो लो जो है आपका यहाँ पर है पॉइंट एल वन प्लस में, ठीक है, और जो हाई में है ये एल टू प्लस में है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जब होता है ये हाई में जलता है, दो रेजिस्टेंस जब सीरीज़ में लग जाता है आपका लो हो जाता है, ठीक है। तो ये इस इसलिए दिया जाता है क्योंकि आपका जो है बैकअप थोड़ा ज़्यादा सा हो, ठीक है। अगर आप जो लो में जलाते हैं आपका एल ई डी को तो आपका जो है बैकअप थोड़ा ज़्यादा देर तक रखेगा, इसलिए ये यूज़ होता है। तो सर्किट इतना सा है, बहुत ही सिंपल है, आपको याद रखना है। ये जो हाफ वाट में जो रेजिस्टेंस है one point two five से one point two five ohm से, अब इसको नोट कर लीजिए एक पेपर में, one point two five ohms, और ये जो है zero point three nine ohms, ठीक है, वन वाट में है। आप इसे नोट करके रख सकते हैं एक पेपर में ताकि आपको आगे प्रॉब्लम ना हो। और ये जो है आपको ये ज़्यादा ध्यान रखना है क्योंकि ये ज़्यादातर निन्यानवे परसेंट ये ख़राब होता है। वन के की रेजिस्टेंस हाफ वाट में है, जो कि ये इंडिकेटर एल ई डी को ड्राइव करता है। और ये कैपेसिटर जो है हंड्रेड बाई फिफ्टी वोल्ट या सिक्सटी थ्री वोल्ट आप लगा सकते हैं इसको, ठीक है। और इसमें कुछ भी नहीं है, बहुत ही सिंपल सर्किट है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से होता है। अब चलते हैं लिथियम बैटरी कैसे लगा सकते हैं आप इसमें, ठीक है। ये तो लेड एसिड बैटरी है, ठीक है। लेड एसिड बैटरी तो इसमें पहले से लगा हुआ होता है। एक व्यूअर ने कमेंट किया था कि दो ये लिथियम बैटरी हम किस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं और इसका क्या प्रोसेस है, ठीक है। तो हम के बत, आपको बता दूं कि अगर आप इस सर्किट के साथ लिथियम बैटरी लगाते हैं तो आपका लिथियम बैटरी एक ही दिन में आपका ख़राब हो जाएगा, ठीक है। एक ही दिन में आपका ये बैटरी बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, आपका ये पूरा बैटरी जो है ख़राब हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पी एफ यूज़ किया गया है चार्जिंग सर्किट के लिए, जो कि लिथियम आयन बैटरी के लिए बहुत ही ख़राब होता है, क्योंकि पी एफ जो है हमारा हाई वोल्टेज आउटपुट करता है और करंट इसका बहुत ही कम होता है। तो ये हाई वोल्टेज जितना भी सर्किट होता है वो लिथियम बैटरी के लिए बहुत ही ख़राब होता है। लिथियम बैटरी को अप्रोक्सीमेट वोल्टेज और करंट चाहिए होता है इसको चार्ज करने के लिए, तभी जाके लिथियम बैटरी का जो है लाइफ ज़्यादा बन जाता है, ठीक है। जैसे कि हमारा मोबाइल चार्जर हो या कोई भी S M P S circuit हो, उससे आप अगर चार्ज करेंगे, अडाप्टर से चार्ज करेंगे तो ही आपका लिथियम बैटरी अच्छा से जाएगा, वरना आपका ख़राब हो जाएगा। लेड एसिड का ऐसा नहीं है, लेड एसिड इससे चार्ज हो सकता है तो इससे कुछ प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन लिथियम बैटरी को इससे आप चार्ज नहीं कर पाएंगे। इसके लिए क्या करना है मैं आपको सिंपली अलग सर्किट बता देता हूँ। इसके लिए क्या क्या चाहिए होगा <clears throat> सबसे पहले आपको इस तरीके का एक सॉकेट चाहिए होगा, माइक्रो यू एस बी सॉकेट, जो कि हमारा मोबाइल चार्जर लग जाता है इसमें आराम से। ये आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप में मिल जाएगा पाँच रुपये में, ठीक है। इसको आप ले लेना है और एक डायोड आपको लेना है यहाँ पे, ठीक है, चार हज़ार सात डायोड, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं चार हज़ार सात डायोड मैंने लिया हुआ है, मैं आपको क्लोजली दिखा देता हूँ, चार हज़ार सात, ठीक है। इसको आपको लेना है और यहाँ पे एक इंडिकेटर एल ई डी अलग से इसके लिए, ठीक है, कोई भी कलर आप ले सकते हैं आपके अनुसार। और यहाँ पे एक छः सौ अस्सी ओम का रेजिस्टेंस क्वार्टर वाट में, ठीक है, छः सौ अस्सी ओम का रेजिस्टेंस क्वार्टर वाट में। आप चाहे तो वन के भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे छः सौ अस्सी ओम्स का लिया है, ठीक है। तो इस तरह इसको किस तरह से कनेक्शन करना है मैं आपको अभी बता दूंगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, मैं यहाँ पे दो वायर ले लेता हूँ इससे निकाल के, ठीक है। सबसे पहले आपको दो वायर अपने बैटरी पे कनेक्ट करना है। रेड वाला आपको पॉजिटिव में कनेक्ट कर लेना है बैटरी के, लिथियम बैटरी के, ठीक है। ब्लैक वाला जो है नेगेटिव में कनेक्ट कर लेना है। आप चाहें तो कोई भी कलर ले सकते हैं, लेकिन मैं आपको दिखाने के लिए बस ये कर रहा हूँ, ठीक है। तो ब्लैक हो गया नेगेटिव, रेड हो गया पॉजिटिव। तो यहाँ पर सिंपली जो आप देख सकते हैं ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है जो चार्जर का, ठीक है, चार्जर सॉकेट का। यहाँ पे एल ई डी है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक हम कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो पॉजिटिव साइड में दोस्तों हम कनेक्ट करेंगे एक डायोड, ठीक है। डायोड का जो वाइट वाला सिंबल है वो पॉजिटिव साइड पे रहेगा, बैटरी के पॉजिटिव साइड पे, और डायोड का नेगेटिव साइड जो है वायर कनेक्ट होगा सीरीज़ में। तो यहाँ पर मैं इस वायर को डिसोल्ड कर देता हूँ फिर से, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसको निकाल लिया है। तो डायोड का जो पॉजिटिव साइड है, मतलब वाइट कलर का हिस्सा, ठीक है, यहाँ पर मैं इसे कनेक्ट कर लेता हूँ बैटरी में। हो गया। इस तरीके से आपको कनेक्ट कर लेना है, याद रखिएगा, ठीक है। और इस वायर को यहाँ डायोड पे कनेक्ट कर लेना है। ये इसीलिए मैं कर रहा हूँ दोस्तों क्योंकि हमारा जो बैटरी से रिटर्न वोल्टेज आपके इस सॉकेट में ना जाए, इसलिए, ठीक है। आपको डायोड कनेक्ट करना है और यहाँ पर आपको कनेक्ट करना है सिंपली रेड के साथ रेड, यानी कि पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसे कनेक्ट कर लेता हूँ, पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव, पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव और नेगेटिव के साथ नेगेटिव। यहाँ पर मैं इसे कनेक्ट कर लेता हूँ। बहुत ही सिंपल है, ठीक है। ये तो हमारा हो गया, चार्जिंग सर्किट बिल्कुल रेडी है। अब इंडिकेटर के लिए आपको लगाना है, ये जो रेजिस्टेंस है मैंने नेगेटिव साइड से लगाया है, तो यहाँ पर इसको कनेक्ट करना है डायोड से पहले, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसे कनेक्ट कर लिया है, तो आपको अच्छे से सोल्डर करना है। मैं आपको दिखाने के लिए सोल्डर कर रहा हूँ, लेकिन आपको अच्छे से यहाँ पर सोल्डर करना है दोस्तों, ठीक है। तो मैं आपको सोल्डर करके दिखाता हूँ दोस्तों, थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे एल ई डी इंडिकेटर को कनेक्ट कर लिया है। मैं सिर्फ आपको सर्किट समझा रहा हूँ, आपको इसको अच्छे से जो है कनेक्शन करना है, पैक करना है, ठीक है। रेजिस्टेंस जो है मैंने नेगेटिव नेगेटिव साइड पे लगाया है, जो इंडिकेटर है हमारा नेगेटिव साइड पे लगाया है। आप चाहे चाहे तो पॉजिटिव साइड पे भी लगा सकते हैं, लेकिन आपको डायोड से पहले जो है इसको लगाना है। इंडिकेटर को आपको डायोड से पहले लगाना है, डायोड आपका बैटरी में लगना चाहिए, ठीक है, ताकि रिटर्न वोल्टेज जो है इंडिकेटर पे ना जाए या फिर सर्किट में ये सॉकेट पे ना जाए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको टेस्ट करके एक बार दिखा देता हूँ किस तरह से ये काम करता है। मैं यहाँ पे एक मोबाइल चार्जर से यहाँ पे कनेक्ट करूँगा तो मेरा इंडिकेटर जलेगा। इंडिकेटर जलेगा मतलब मेरा बैटरी चार्ज हो रहा है। तो जब मैं इसे निकाल दूँगा ये इंडिकेटर ऑफ हो जाएगा, यानी मेरा बैटरी चार्ज जो है बंद हो जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ अभी। तो दोस्तों देखिए, ये मैंने चार्जर यहाँ पे ले लिया है, मैंने इसको पावर के साथ कनेक्ट कर लिया है। अब मैं इसको लगाता हूँ यहाँ पे, ठीक है। ये थोड़ा टाइट हो रहा है, ये अच्छे से यहाँ पे लगा नहीं है। मैं इसको सोल्डर करके फिर आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं सोल्डर मैंने इसको कर लिया है दोस्तों, इंडिकेटर को आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं चार्ज पे लगाता हूँ इसको, ठीक है। तो यहाँ देखिए ये इंडिकेटर हमारा जल गया है, यानी कि मेरा बैटरी जो है चार्ज हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं वोल्टेज आपको टेस्ट करके भी दिखा देता हूँ कि ये फेक वीडियो बिल्कुल नहीं है, मैं आपको प्रॉपर जो है दिखा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर ये देखिए, एक मिनट, जो मीटर है मैं ले लेता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे नेगेटिव है और यहाँ पे पॉजिटिव। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बैटरी बिल्कुल डेड था, मतलब कोई भी यहाँ पे बैटरी पे चार्ज नहीं था, तो इसलिए three point zero three voltage दिखा रहा है। जब मैं इसको ऑफ कर लूँगा चार्जिंग को, देख सकते हैं मैंने चार्जिंग को ऑफ कर लिया है, मेरा इंडिकेटर नहीं चल रहा है, ठीक है। आप देख सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए टू पॉइंट नाइन थ्री दिखा रहा है, ठीक है। टू पॉइंट नाइन टू अभी वोल्टेज दिखा रहा है बैटरी में। जब मैं इसको चार्जिंग ऑन करूँगा, ये देखिए मेरा इंडिकेटर ग्लो हो गया है, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इंडिकेटर ग्लो हो गया है। अब मैं इसको टेस्ट करता हूँ बैटरी को, देखिए थ्री पॉइंट सिक्स, यानी कि मेरा चार्ज हो रहा है दोस्तों, ठीक है। तो ये बहुत ही सिंपल सर्किट है दोस्तों। आप इसको इस तरह से आपको लिथियम बैटरी अगर आप किसी भी लाइट में, टॉर्च में या फिर रिचार्जेबल लाइट में आप लिथियम बैटरी यूज़ करते हैं तो आपको इस तरह से आपको सर्किट बना लेना है चार्जिंग के लिए, क्योंकि ये जो पीएफ सर्किट होता है ये लिथियम बैटरी को ख़राब कर देगा दोस्तों, क्योंकि इसमें हाई वोल्टेज रहता है, ठीक है, और ये लिथियम बैटरी के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। लिथियम बैटरी को अप्रोक्सीमेट वोल्टेज, ठीक है, और अप्रोक्सीमेट करंट चाहिए होता है इसको चार्ज करने के लिए। अगर आपको ओवर चार्ज करेंगे या फिर ओवर वोल्टेज देंगे तो आपका लिथियम बैटरी ख़राब हो जाएगा। लेकिन लेड एसिड में ऐसा नहीं होता है, लेड एसिड में ये हो जाता है, चार्ज हो जाता है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। लेकिन लिथियम बैटरी का खासियत ये है कि ये बैकअप अच्छा देता है और इसके मुकाबले ये बहुत छोटा होता है। लिथियम बैटरी बहुत ही छोटा होता है, आप देख सकते हैं ये वन एम्पियर का है, कितना बड़ा है, और ये टू पॉइंट टू एम्पियर का है, ठीक है, यानी कि बाईस सौ एम एच का है और ये हज़ार एम एच का है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कितना बड़ा है, यहाँ पे बहुत ही बड़ा है यहाँ पे, ठीक है। आप देख सकते हैं ये बैटरी कितना बड़ा है और कितना उसके मुकाबले ये कितना छोटा है। तो इस तरह से आप इसको कर पाएंगे दोस्तों। यही था आज का वीडियो, I hope आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा या फिर और कोई डाउट होगा तो नीचे कमेंट में ज़रूर बोलिएगा। मैं हर कमेंट का, हर मेल का रिप्लाई करता हूँ, आपको पता है, ठीक है। तो कोई भी डाउट होगा तो मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं और एक वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।